हेलो प्रिय छात्रों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के लिए Model Paper नंबर तेरह। अगर आप CTET MP TET varg 3 की तैयारी कर रहे हैं तो पाँच जुलाई से पहले वीडियो जरूर देखें। स्टार्ट करते हैं वीडियो आज का। अब क्वेश्चन नंबर 41 है स्क्रीन पर, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। अगर आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट कर दें, ठीक है। प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक किसे माना जाता है? क्वेश्चन नंबर 41, 41 का बच्चों करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 41 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन फर्स्ट होगा विलियम वुंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर सेकंड बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। वुल्फगैंग कोहलर द्वारा अंतर्दृष्टि अधिगम का प्रयोग कब किया गया? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप कमेंट करें इसका सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 42, 42 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, कमेंट करेंगे। 42 का यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा, 1920, नोट कर लें, 1920 में वोल्फगैंग कोहलर द्वारा अंतर्दृष्टि अधिगम का प्रयोग किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे। अमेरिकी मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? अमेरिकी मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? 43 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट करें। 43 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका विलियम जेम्स, ठीक है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। दोस्तों अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगता है तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी जरूर दबा दें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 44 देख लें स्क्रीन पर। अंतर्दृष्टि अधिगम में समस्या की किस स्थिति पर ध्यान दिया जाता है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। 44, 44 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ए आंसर करेक्ट होगा, संपूर्ण स्थिति पर, नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 45 बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करें इसका सही आंसर क्या होगा, ठीक है। जिस समूह में स्वतंत्र चर उपस्थित रहता है उसे क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर 45 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? 45 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, प्रयोगात्मक समूह, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 16 बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा है, एग्जाम में आ सकता है। निम्नलिखित में से स्टैनले हॉल द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 46 देखें, 46 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? 46 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन थर्ड होगा, पुनरावृत्ति का सिद्धांत।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 47 बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें। मनोविज्ञान को व्यवहार के विज्ञान के रूप में सबसे पहले परिभाषित किसने किया? क्वेश्चन नंबर 47, 47 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट होगा बाटसन ने। ठीक है, बाटसन इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, एग्जाम में आ सकता है 48, किलपैट्रिक द्वारा परियोजना विधि का आविष्कार हुआ। किलपैट्रिक द्वारा परियोजना विधि का आविष्कार हुआ। 48 का करेक्ट आंसर क्या होगा? 48 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, 1918 में किलपैट्रिक द्वारा परियोजना विधि का आविष्कार किया गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 49, बुट्ट के द्वारा स्थापित स्कूल का क्या नाम है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 49, 49 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन फर्स्ट होगा, नोट कर लें, संरचनावाद। बुट्ट के द्वारा स्थापित किया गया स्कूल का नाम क्या था? संरचनावाद होगा। ठीक है दोस्तों, अगर आपको क्वेश्चन हमारे अच्छे लगते हैं तो आप रेगुलर वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी जरूर दबा दें। क्वेश्चन नंबर 50 है स्क्रीन पर, स्वप्रेरणा द्वारा अधिगम कैसा होता है? स्वप्रेरणा द्वारा अधिगम कैसा होता है? क्वेश्चन नंबर 50 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका सेकंड होगा, बहुत ही प्रभावशाली होता है। स्वयं प्रेरणा के द्वारा अधिगम कैसा होता है? बहुत ही प्रभावशाली होगा, सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 51, डे एनिमा की रचना किसने की? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, इसलिए कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। डे एनीमिया की रचना किसने की? इसका करेक्ट आंसर होगा 51 का ऑप्शन फर्स्ट होगा आपका अरस्तु ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 52 बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। पेस्टोलॉजी के थ्री पॉइंट एच संप्रत्यय में एच का क्या अर्थ है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। 52 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन 4 होगा, नोट कर लें, उपरोक्त सभी आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर 53 बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। मनोविज्ञान का अतीत बहुत लंबा है परंतु इतिहास बहुत छोटा है, यह कथन किसने दिया? Very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। 53 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका, नोट कर लें, ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट आंसर होगा, इबिंग घास के द्वारा कहा गया ऐसा। क्वेश्चन नंबर 54 है स्क्रीन पे, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। तत्परता तथा कार्य सीखने की गति में निम्नलिखित में से कौन सा संबंध स्थापित होता है? क्वेश्चन नंबर 54 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन 4 होगा, नोट कर लें।
ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कार्य सीखने की बात तत्परता के समानुपाती होती है, ऑप्शन फोर्थ आपका इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 55, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। जर्मनी के लिपजिंग विश्वविद्यालय जहां प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला अठारह में स्थापित की गई, वर्तमान में क्या नाम है? क्वेश्चन नंबर 55, 55 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट होगा कार्ल मार्क्स विश्वविद्यालय। 55 का करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन फर्स्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 56, आत्मनिरीक्षण विधि द्वारा किनकी क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है? 56 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? 56 का करेक्ट आंसर होगा आपका सेकंड ऑप्शन होगा, स्वयं की क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, आज का बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आंसर जानते हैं तो आप लोग कमेंट जरूर करेंगे। ठीक है, प्रश्नोत्तर विधि के जनक कौन माने जाते हैं? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, कमेंट जरूर करें सही आंसर क्या होगा। आपके पास ऑप्शन है चार, मॉन्टेसरी, कॉल्डवेल, कुक, फ्रॉवेल, सुकरात। प्रश्नोत्तर विधि के जनक कौन है, नोट कर लें। 57 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन फोर होगा सुकरात। नोट कर लें, प्रश्नोत्तर विधि के जनक कौन माने जाते हैं, प्रवर्तक कौन है, सुकरात करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 58 है स्क्रीन पे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। बाल केंद्रित शिक्षा किसकी देन है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। 58 58 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन थर्ड होगा शिक्षा मनोविज्ञान की। नोट कर लें, बाल केंद्रित शिक्षा किसकी देन है, इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन थर्ड होगा शिक्षा मनोविज्ञान की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें स्क्रीन पर, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट जरूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर 59, शिक्षा मनुष्य की अंतर्निहित क्षमता का परिपूर्णता से विकास करती है, यह कथन किसका है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 59, शिक्षा मनुष्य की अंतर्निहित क्षमता का परिपूर्णता से विकास करती है, यह कथन किसका है? Vivekananda, Skinner, Pestalozzi, Tagore. Note कर लें, एग्जाम में आ सकता है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 59 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट होगा। नोट कर लें, शिक्षा मनुष्य की अंतर्निहित क्षमता का परिपूर्णता से विकास करती है, यह कथन स्वामी विवेकानंद जी का है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर 60, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट जरूर करेंगे सही आंसर क्या होगा।
थार्नडाइक ने शिक्षा मनोविज्ञान का कैसा रूप प्रदान किया? ओके, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। थार्नडाइक ने शिक्षा मनोविज्ञान को कैसा रूप प्रदान किया? निश्चित एवं स्पष्ट, अनियमित, आंशिक स्पष्ट, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 60 का करेक्ट आंसर क्या होगा आप लोग जल्दी कमेंट करें। Very very most important question है, एग्जाम में आने की प्रबल संभावना है, इसलिए आप लोग आंसर जरूर देंगे। क्वेश्चन नंबर 60 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट होगा। थार्नडाइक ने शिक्षा मनोविज्ञान का कैसा रूप प्रदान किया है? निश्चित एवं स्पष्ट। दोस्तों अगर आप CTET, MP TET varg 3, Rajasthan TET, UP TET, super TET, Navodaya Vidyalaya, KVS की तैयारी करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद बच्चों घंटी दबा दें, जिससे कि जब भी हम वीडियो बनाएंगे आपको हमारा नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अब हम आपसे फिर मिलेंगे थोड़ी देर बाद नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों हमारी रोज रात को 10 बजे लाइव क्लास होती है, रात में 10 बजे, तो आप हमारी लाइव क्लास जरूर ज्वाइन करें। Thank you.